दो यादव के हत्या के आरोपी RJD के पूर्व सांसद राजपूतों के बड़े नेता Prabhunath Singh को लेकर Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाया है। Supreme Court ने उन्हें दोषी करार दिया है। दरअसल आपको बता दें कि उन्नीस सौ पंचानवे में मसरक के एक मतदान केंद्र के पास 18 साल के राजेंद्र यादव और 47 साल के दरोगा यादव की एक मतदान केंद्र के नजदीक हत्या हुई थी। यह आरोप लगा था Prabhunath Singh पर। Prabhunath Singh ने दोनों को इसलिए मार डाला क्योंकि उन्होंने Prabhunath Singh के कहने मुताबिक मतदान नहीं किया, यानी कि इन दोनों ने Prabhunath Singh के कहे अनुसार वोट नहीं दिया तो Prabhunath Singh ने बूथ के नजदीक ही दोनों को मौत के घाट उतार दिया। और इस मामले में Prabhunath Singh को साल 2008 में निचली अदालत और 2012 में Patna हाई कोर्ट ने बरी कर दिया था। अब Supreme Court के जस्टिस संजय किशन कौल, अभ्यंस एस अशोक और विक्रम नाथ की बेंच ने कहा है कि इस मामले में Prabhunath Singh के खिलाफ पर्याप्त सबूत है, उन्हें दोषी करार दिया है। दरअसल Supreme Court ने राजद के पूर्व सांसद Prabhunath Singh को बड़ा झटका दिया है। शुक्रवार को उन्नीस सौ पंचानवे के डबल मर्डर केस की सुनवाई करते हुए Supreme Court ने Prabhunath Singh को दोषी करार दिया है। इस मामले में निचली अदालत ने Prabhunath Singh को बेगुनाह करार देते हुए बरी कर दिया था। Patna हाई कोर्ट ने भी निचली अदालत के फैसले को सही करार दिया था। इस फैसले को Supreme Court ने पलटते हुए Prabhunath Singh को दोषी ठहराया है। कोर्ट ने Prabhunath Singh को 1 सितंबर को कोर्ट में पेश होने का आदेश भी दे दिया है। तो 1 सितंबर को ही कोर्ट में उनकी सजा पर बहस होगी। Supreme Court में 3 जजों की बेंच ने इस मामले की सुनवाई की है। बेंच ने Prabhunath Singh के खिलाफ पर्याप्त सबूत पाया है और उन्हें डबल मर्डर केस में दोषी करार दिया है। बता दें कि Prabhunath Singh अभी एक अन्य मामले में हजारीबाग जेल में आजीवन कारावास की सजा काट रहे हैं। Prabhunath Singh 3 बार जदयू, एक बार राजद के टिकट पर Bihar की महाराजगंज लोकसभा सीट से सांसद रहे हैं। पूर्व सांसद के हाईकोर्ट से बरी होने के फैसले के विरोध में राजेंद्र राय के भाई Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था न्याय मिलने की उम्मीद में, और Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाया है। क्योंकि जिस वक्त हत्या हुई थी उस वक्त उस बूथ के आसपास Prabhunath Singh भी थे और कहा गया Prabhunath Singh के कहने के बावजूद भी राजेंद्र यादव और उनके भाई दरोगा यादव ने उस उम्मीदवार को वोट नहीं किया जिसको Prabhunath Singh चाहते थे, और इसी को लेकर बूथ के नजदीक ही दोनों की हत्या कर दी गई और यह हत्या का आरोप Prabhunath Singh पर लगा। क्योंकि Prabhunath Singh की छवि एक बाहुबली नेता के तौर पर है। महाराजगंज, सारण और सिवान के क्षेत्रों में उनकी अच्छी खासी पकड़ मानी जाती है। कहा जाता है कि आनंद मोहन के बाद अगर कोई राजपूत वोट बैंक पर पकड़ रखता है तो वो नाम Prabhunath Singh का है, एक बाहुबली नेता, लेकिन इन दिनों जेल में है। एक नहीं कई मर्डर के केस उन पर हैं और कईयों में उन्हें दोषी करार भी ठहराया गया है। लेकिन इस डबल मर्डर केस में निचली अदालत और Patna हाई कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया था। वहीं राजेंद्र राय और दरोगा राय के भाई न्याय की उम्मीद में Supreme Court पहुंचे, जहां उन्हें न्याय की उम्मीद लग रही है। क्योंकि Supreme Court ने स्पष्ट तौर पे कहा है कि ये उसमें दोषी हैं, चूंकि पर्याप्त सबूत जो है वो पेश किया गया है और इसको लेकर Supreme Court ने तारीख भी तय कर दिया है कि 1 सितंबर को Prabhunath Singh Supreme Court में पेश होंगे और दोनों पक्ष से अपनी बातें रखी जाएगी। और कहा जा रहा है कि जिस Prabhunath Singh को लेकर कहा जा रहा था कि उन्हें पैरोल मिल सकती है और पैरोल मिलती भी रही है, लेकिन जैसे आनंद मोहन की रिहाई हुई वैसे ये भी रिहा हो सकते हैं। लेकिन अब जिस प्रकार से तस्वीरें दिख रही हैं, ऐसा लग रहा है कि Prabhunath Singh की मुश्किलें न सिर्फ बढ़ेगी बल्कि और ज़्यादा बढ़ सकती है, चूँकि Supreme Court ने मामला पहुंचा है और वो भी डबल मर्डर केस को लेकर। बहरहाल आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में रखें। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।